हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यू करने वाले हैं और होप ये सारे एमसीक्यूज़ आप ध्यान से देखेंगे, समझेंगे और कहीं कोई करेक्शन हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, कहीं कोई सजेशन हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। और वीडियोस पे, इस वीडियो पे after getting hundred views I will provide the PDF in Telegram group. तो टेलीग्राम का जो ग्रुप है मेरा वो Colours Of Education के नाम से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहाँ से जाके आप लोग मेरा वो, जो व्हाट्सएप ग्रुप है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से संविधान का वह कौन सा संशोधन है जिसके द्वारा महिलाओं के लिए नगर पालिकाओं एवं ग्राम पंचायतों में एक तिहाई आरक्षण की व्यवस्था की गई थी? तो इसका आंसर है हमारा ए, तिहत्तरवा और चौहत्तरवा जो संविधान संशोधन हुआ था तो उसके अंदर महिलाओं को नगर पालिकाओं एवं ग्राम पंचायतों में एक तिहाई सीटों की आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। क्वेश्चन नंबर टू है, अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया? और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जो आंसर है वर्ष उन्नीस सौ बानवे में। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष अपनाई गई थी? तो इसका आंसर है हमारा वर्ष 2001, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संयुक्त राष्ट्रीय किस संस्था में पांच महाशक्तियां निषेधाधिकार का उपयोग किसमें करती हैं? तो ये आपको बताना है और ये सबको पता ही होगा इसका आंसर, सुरक्षा परिषद, जो पांच स्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यूएन सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं? अब आपको बताने हैं कि पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं। तो इसका जो आंसर है वो है सी। देखो चीन है, फ्रांस है, रूस है, यूके है और यूएसए है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, इक्यानवे या इक्यानवेवा नाइन्टी वन नंबर पे जो संविधान संशोधन हुआ था, तो केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार के मंत्रियों की संख्या क्रमशः लोकसभा एवं विधानसभा की सदस्य संख्या के कितने प्रतिशत तक निर्धारित करता है? तो ये है पंद्रह परसेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है, संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ? और मुझे लगता है कि इसका आंसर आपको पता होगा, तो पता ही है ना, सी आंसर है इसका। निम्न में से अध्यक्ष, अध्यासात्मक, भाई कहीं कहीं प्रोनाउंसिएशन की बड़ी गड़बड़ हो जाती है, अध्यक्षात्मक राष्ट्रपति वाली जो होती है सरकार किस प्रकार से बनती है, तो आपको ये बताना है। तो आठवें का आंसर हो जाएगा हमारा डी।
उपयुक्त सभी। तो कार्यकाल की निश्चित अवधि, कार्यपालिका तथा विधान, विधानमंडल के सदस्यों के बीच कोई दोहराव नहीं और राष्ट्रपति का प्रत्यक्ष चुनाव, जो राष्ट्रपति वाली सरकार है वो किस प्रकार बनती है, तो ये सारे ही जो स्टेप्स है उसके अंदर आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की कार्य अवधि दो वर्ष होती है, ठीक है, इसको रट लीजिए कितने वर्ष होती है, दो वर्ष होती है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा बी। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है, एक बार पूरे कार्यकाल के लिए चुने जाने पर कोई न्यायाधीश अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितनी अवधि तक काम करता है? तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है सी, नौ वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से किसने पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के साथ ताशकंद करार पर हस्ताक्षर किए थे? और मुझे लगता है इसका आंसर भी आपको आता होगा। जो ताशकंद समझौता हुआ था वो लाल बहादुर शास्त्री जी और अयूब खान के बीच हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, पंचशील के सिद्धांतों का प्रवर्तक सबको पता ही होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर है C, Pandit Jawaharlal Nehru. Question number thirteen है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का घटक नहीं है? नहीं पूछा है, नहीं वाले क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से आपको सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। देखो जनसंख्या निर्धारित करती है कोई राज्य, ठीक है, भूमि सरकार, बट सेना नहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, न्यासी परिषद है, आर्थिक और सामाजिक परिषद है, हाउस ऑफ कॉमन्स नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा हमारा? डी। क्या हो जाएगा हमारा फोर्टीन का answer D. House of Commons क्या है ये आपको मुझे बताना है, ठीक है। उसके बाद हमारा और देखिए अगर आप मुझे कमेंट कर, जो मैं क्वेश्चंस पूछ रही हूँ कमेंट करते हैं तो उससे लगता है कि हाँ कनेक्टिविटी है, आप लोग ध्यान से सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और मैं आप ही के लिए मेहनत कर रही हूँ, तो मतलब वो मेहनत आप तक पहुँच रही है। तो प्लीज़ बीच में अगर मैं कोई क्वेश्चन पूछती हूँ तो प्लीज़ उसका आंसर अगर आपको पता है, पता नहीं है तो आप लोग मुझे प्लीज़ उसको सर्च करके फाइंड आउट करके बता सकते हैं, क्योंकि हमारा भी दिमाग चलना बहुत ज़रूरी है ना, इसलिए, ठीक है। मैं कुछ कुछ सस्पेंस यहाँ पे छोड़ देती हूँ ताकि आप उस चीज़ को फाइंड आउट करें, ताकि आपको वो चीज़ अच्छे से याद हो जाए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सी विचारधारा भारत के लिए चुनौती उत्पन्न नहीं करती है? तो ये बताना है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर क्या हो जाएगा? संप्रदायवाद, प्रादेशिकता, जातीयता, ये चुनौतियाँ उत्पन्न करती है, बट समाजवाद नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सी का आंसर हो जा, सॉरी फिफ्टीन का आंसर हो जाएगा सी। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की, निम्नलिखित में से क्या स्वतंत्रता और स्वाधीनता में बाधक है? तो केंद्रीकरण, ठीक है, सेंट्रलाइजेशन जो है वो स्वतंत्रता और स्वाधीनता में बाधक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन हो जाएगा ए। शक्ति के विकेंद्रीकरण को गांधी जी का सम, गा मतलब जो विकेंद्रीकरण को गांधी जी के समर्थन का क्या कारण था? मतलब गांधी जी ने क्यों समर्थन किया था कि शक्ति का विकेंद्रीकरण हो? तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो हमारा आंसर है, वो हो जाएगा ए। विकेंद्रीकरण लोकतंत्र में लोगों की अधिक भागीदारी को सुनिश्चित करता है, इसलिए गांधी जी चाहते थे कि शक्ति का विकेंद्रीकरण हो। तो ये तो होगा नहीं, भारत में अतीत में ये नहीं होगा, देश के आर्थिक विकास के लिए नहीं, बिल्कुल भी नहीं, विकेंद्रीकरण सांप्रदायिकता को नहीं। तो ऑप्शन ए करेक्ट है इसका, क्वेश्चन नंबर हमारा सेवनटीन का। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की, निम्नलिखित में से वह कौन सा वह देश कौन सा है जिसमें संवैधानिक विधि तथा सामान्य विधि में कोई भी अंतर नहीं है? तो यूके इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्न में से किसका मिलान सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो महिलाओं पर घरेलू हिंसा अधिनियम 1990 ये गलत है। कब आया था ये आपको मुझे बताना है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955, गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर, महिलाओं पर क्रूरता उन्नीस सौ पचानवे। बट सी ऑप्शन हमारा गलत है, सही क्या हो सकता है ये आपको मुझे बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। बाडुंग सम्मेलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? और सबको पता ही होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोग पढ़ते ही आ रहे हैं। तो ट्वेंटी का आंसर हो जाएगा हमारा गुटनिरपेक्ष आंदोलन। <coughs> सॉरी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, बच्चों के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्रीय संघ कन्वेंशन के अनुसार निम्नलिखित में से वह कौन सा अधिकार है जो अधिकार नहीं माना जाता है? तो ट्वेंटी वन का आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। पीने का सुरक्षित पानी, रहन सहन का उचित शोषण संरक्षण, बट रोजगार नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, सही जोड़े बनाइए। संगठन है और मुख्यालय है और मुख्यालय पूछे जाते हैं तो बहुत ही ध्यान से आपको देखने हैं। तो क्वेश्चन नंबर हमारा जो ट्वेंटी टू है इसका आंसर हो जाएगा डी। अब हम डी मैच करके देखते हैं, यहाँ पे ए का है फाइव, तो संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास वियना में है, ठीक है। और उसके बाद हमारा है बी का है फोर, खाद्य एवं कृषि संगठन हमारा रोम में है, आप चाहे तो उसको नोट डाउन भी कर सकते हैं कहीं। उसके बाद सी का है फर्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन जेनेवा में है, और डी का है टू, संयुक्त राष्ट्रीय शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन हमारा पेरिस में है, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? और मुझे लगता है या मुझे ऐसा यकीन है कि आपको इसका आंसर आता होगा। तो ट्वेंटी थ्री का आंसर क्या है? बी, मैकियावेली, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री का आंसर हो जाएगा बी, मैकियावेली ने किया था। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, सामाजिक प्राणी है तो सबको पता ही है, अरस्तु ने बोली थी ये बात, अरस्तु जी ने। यह किसने कहा कि मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्राणी है? तो किसने कहा था? ये भी अरस्तु जी ने कहा था। लोकतंत्र के दो मुख्य रूप कौन से हैं?
तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, ठीक है। लोकतंत्र के दो मुख्य रूप कौन से हैं? प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन और आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, मत पत्रों को सबसे पहले प्रयोग किया गया था। कहाँ प्रयोग किया गया था? ऑस्ट्रेलिया में। सो होप ये क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल रहे और आपको समझ आए हो। अगर आप इस वीडियो इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं और कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। प्लीज़ यार वीडियो को शेयर कर देना। अगर हंड्रेड जैसे ही हंड्रेड व्यूज़ आएंगे ना, मैं पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूँगी ताकि आप रिवाइज़ भी कर सके। और अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो आप लोग मुझे उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं ताकि मुझे लगे कि हाँ अगर आपको आ, मतलब वो मांग आपूर्ति वाला चलता है ना एक, तो उस टाइप से, ठीक है। So thank you so much everyone.